सभी को नमस्कार। आज का जो आप ये नुस्खा जानने जा रहे हैं, इसके माध्यम से आप अपनी कब्ज को, तनाव को और अपनी स्किन को अच्छा कर सकते हो। और इनका सेवन आपको किस प्रकार करना है तो वो हम आपको बताएंगे। देखिए, हमारे आसपास ही बहुत सारी चीजें हैं जिसके माध्यम से हम स्वस्थ रह सकते हैं, अपनी बीमारियों को दूर कर सकते हैं। बस उनका सेवन सही तरीके से हम जान लें, फिर देखिए आपको कोई बीमारी नहीं रहेगी। जो आप सामने देख रहे हैं ये है गेंदे के फूल। इनके द्वारा आप चाहे किसी को कैसा भी constipation हो, यानी कब्ज हो, या किसी को मान लीजिए स्ट्रेस रहता है, बहुत सारा स्ट्रेस रहता है अलग अलग काम की वजह से, या अपनी जो शारीरिक समस्याएं होती है उसकी वजह से। तनाव कब होगा? जब हमारी नस नाड़ियां कमजोर होंगी। नहीं तो कितना भी दबाव हो जाए तो आप तनाव आपके शरीर के अंदर, आपके मस्तिष्क के अंदर नहीं आएगा अगर आपकी नस नाड़ियां मजबूत हैं, अगर आपके शरीर में टॉक्सिन्स नहीं है। तो ये जो गेंदे के फूल हैं ये तनाव को दूर करने में, आपकी स्किन को अच्छा करने में, और आपको जैसे कब्ज है या पाइल्स है उसके लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो देखिए, पाइल्स के लिए अलग तरीका है, और जिसको डायबिटीज को नियंत्रण में लेके आना है या मान लीजिए किसी को मोटापा कम करना है उसके लिए अलग है। तो सबसे पहले हम बताते हैं कब्ज के लिए, और जिसको स्ट्रेस को दूर करना है उसको इसका सेवन करना है चाय बनाकर। चाय कैसे बनाओगे? देखिए, मान लीजिए ये एक फूल है, आप जो देख रहे हैं ये फूल है। तो इसका क्या करना है आपको, आपको इसकी पत्तियां अलग अलग कर लेनी है, फूल को तोड़ के अलग अलग कर लेना है। तो जब इसकी पत्तियां अलग अलग हो जाएं, उसको एक गिलास या आधा गिलास पानी में, तीन से चार फूल ले सकते हैं आप, उसको आधे से एक गिलास पानी में डाल लीजिए। जैसे चाय को उबालते हैं वैसे ही इसको उबालिए। तो उबल जाने के बाद आप उसको, जैसे काफी उबल जाए, वो उसका रंग बदल जाएगा पानी का, तो उसमें आप मान लीजिए किसी को शहद जो हनी होता है वो सूट करता है तो वो डाल लीजिए, या आप खांड भी डाल सकते हैं। बहुत सारे लोगों को खांड का पता नहीं है तो उसके ऊपर भी हम वीडियो बना देंगे। देसी खांड हो, चीनी की पिसी हुई खांड नहीं, तो हम उसके ऊपर वीडियो बना देंगे। तो शहद डाल लेना। कभी भी उबलते हुए पानी में शहद नहीं डालना चाहिए, ये हमेशा ध्यान रखें, क्योंकि उबलते हुए पानी में शहद डालोगे तो वो शहद विष के समान, जहर के समान हो जाएगा, ये ध्यान रखिए। तो आपको उसको नीचे उतार लेने के बाद शहद मिक्स कर लेना है ये आपको जिसकी जैसे डायबिटीज शुगर लेवल बहुत हाई हो गया है उसको भी नियंत्रण में लेके आएगा। वो ज्यादा मीठा ना ले, वो ऐसे ही इसकी चाय पिए। जिसकी स्किन पर झुर्रियां पड़ रही है, पिगमेंटेशन है, चेहरे पर निशान हो जाते हैं, चेहरा डल हो जाता है, तो उसके लिए भी एकदम रामबाण उपाय है। उसको रोजाना सेवन करना है और लगातार आप समझिए चालीस दिन से लेकर साठ दिन तक इस्तेमाल करें। और ऐसी ऐसी जो चीजें होती हैं वो कभी भी ऐसे लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं करते हैं। दस पंद्रह दिन छोड़ दो, फिर तीस चालीस दिन ले लो, फिर छोड़ दो, फिर ले लो। तो इससे आपका जो स्ट्रेस है वो भी डाउन आ जाएगा, धीरे धीरे वो खत्म हो जाएगा। इसी से आपकी कब्ज भी दूर हो जाएगी और इसी से आपका स्किन भी अच्छा हो जाएगा। अब बात करते हैं किसी को पाइल्स है तो उसको क्या करना है। देखिए, थोड़ा सा घी लीजिए, थोड़ा सा घी लीजिए और उसमें थोड़ी सी गेंदे की पत्ती आप उसमें भून लीजिए। थोड़ा सा घी, मतलब थोड़े से का अर्थ है आप ले लीजिए आधे चम्मच से भी आधा, यानी एक चम्मच का चौथा हिस्सा, और उसमें थोड़ी सी पत्तियों को भून लीजिए। और अगर किसी को काली मिर्च सूट करती है तो एक काली मिर्च भी उसमें पीस के भून लीजिए। पाउडर मत लेके आइए, खुद से पीसिए, उसमें कोई कुछ कुछ मिला देता है तो वो हमारे जो शरीर को है नुकसान करती है। तो उसको रोजाना खाएं, पंद्रह दिन खाएं, आप देखिए आपकी कब्ज में भी पूरा आराम मिलेगा। और जिसको खूनी बवासीर होती है, यानी जो ब्लड निकलता है पाइल से, तो वो भी तुरंत बंद हो जाता है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें। फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक सभी को धन्यवाद।